नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब नवनियुक्त बीपीएससी शिक्षकों की नहीं चलेगी ये चालाकी। नियोजित शिक्षक व librarians भर्ती फर्जीवाड़े में बहत्तर हजार शिक्षकों के फोल्डर है लापता। Ayodhya में Viraje Ramlalla समारोह में कई हस्तियों ने की शिरकत। इस दिन से हो सकता है आईपीएल 2024 का आगाज। Patna DM ने 23 जनवरी तक स्कूल बंद करने के दिए आदेश। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Ayodhya में Viraje Ramlalla समारोह में कई हस्तियों ने की शिरकत। Ayodhya में बने भव्य राम मंदिर में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा की जा चुकी है। अब रामलला मंदिर के गर्भगृह में विराजमान हो चुके हैं। इस अनुष्ठान का आगाज गणेश पूजा के साथ हुआ। Ayodhya में पीएम मोदी का आगमन करीब दस बजकर चालीस मिनट पर हुआ था। यहां पर आने के बाद पीएम मोदी ने मंदिर गर्भगृह में अनुष्ठान कार्य किए। पीएम मोदी के समारोह स्थल से विदा होने के बाद संत गणों ने रामलला के दर्शन किए। उसके बाद अनुष्ठान समारोह में पहुंचे विशिष्ट अतिथियों ने रामलला के दर्शन में लगे हुए हैं। पूरे Ayodhya में सुरक्षा के खास इंतजाम रखे गए हैं। ट्रस्ट द्वारा देश भर से सात हजार अतिथियों को समारोह में आने के लिए निमंत्रण भेजा गया था। आज के दिन Ayodhya में कई शोभा यात्राएं देखने को मिल रही। आतिशबाजी का सितम अभी भी जारी है। राम भक्त काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। पूरा Ayodhya आज दीपोत्सव में डूबा नजर आने वाला है। समारोह से संबंधित श्री राम की कई तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर देखने को मिल रही। पूजा के दौरान पीएम मोदी के साथ साथ सीएम योगी और संघ प्रमुख मोहन भागवत भी यजमान बने थे। इस समारोह में कई बड़े बॉलीवुड अभिनेता से लेकर बड़े बड़े संत और राजनीतिक नेता व उद्योगपति नजर आए। इस दौरान अमिताभ बच्चन और उनके बेटे अभिषेक बच्चन, पंडित धीरेन्द्र शास्त्री, रणबीर कपूर, आलिया भट्ट और रोहित शेट्टी और अन्य कई जाने माने हस्तियां नजर आई थी। नियोजित शिक्षक व librarians भर्ती फर्जीवाड़े में बहत्तर हजार शिक्षकों के फोल्डर है लापता। बीते नौ सालों से प्रदेश में नियोजित शिक्षकों और librarians की बहाली में हुए फर्जीवाड़े की जांच की जा रही है। वर्ष 2015 में यह मामला 2000 कोर्ट के आदेश के बाद निगरानी ब्यूरो को सौंप दिया गया था, लेकिन अभी तक इन निगरानी ब्यूरो को बहत्तर हजार एक सौ अड़सठ शिक्षकों के फोल्डर नहीं मिल पाए। फोल्डर नहीं मिल पाने के कारण जांच करने में भी परेशानी हो रही है। हालांकि तेरह सौ अस्सी एफ आई आर जांच के दौरान फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर बहाल हुए शिक्षकों के मामले में की जा चुके हैं। इसमें पच्चीस सौ पचासी लोग अभियुक्त पाए गए हैं, जिनमें नियोजन पदाधिकारी से लेकर कर्मचारी और मुखिया समेत और कई जनप्रतिनिधि लिप्त पाए गए हैं। वहीं जो फोल्डर लापता हैं उन्हें निगरानी ब्यूरो को मुहैया करवाने के प्रयास हर स्तर से किए जा रहे हैं। वहीं जो फोल्डर मिले हैं उन्हें ऑनलाइन अपलोड करने की व्यवस्था की जा रही है। Patna High Court ने Gaya के Vishnupad मंदिर पर सुनाया ऐतिहासिक फैसला। Gaya स्थित Vishnupad मंदिर के निजी अथवा सार्वजनिक होने की कानूनी लड़ाई बीते छियालीस सालों से चली आ रही थी, जिस पर अब Patna High Court ने ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए यह तय कर दिया है कि Gaya का Vishnupad मंदिर सार्वजनिक है। अदालत द्वारा कहा गया है कि यह मंदिर सार्वजनिक प्रकृति का धार्मिक न्यास है, न कि निजी न्यास। आगे अदालत द्वारा तय किया गया कि राज्य धार्मिक न्यास परिषद को मंदिर के प्रबंधन और रोजाना देखभाल की जिम्मेदारी मिलनी चाहिए, न कि वहां के गयावाल पुजारियों को। इस दौरान गयावाल पुजारियों की द्वितीय अपील भी अदालत द्वारा खारिज कर दी गई है।
साथ ही अदालत ने कहा है कि हजारों साल पुराने इस विष्णुपद मंदिर और उसके आसपास के तीर्थ स्थल Gaya क्षेत्र कहे जाते हैं। इस स्थान पर लंबे समय से अपने पितरों के मोक्ष के लिए हिंदू आते हैं और इस मंदिर और तीर्थ का आध्यात्मिक लाभ जन सामान्य को ही मिलता है, न कि सिर्फ वहां के रहने वाले गयावाल पुजारियों को। अब नवनियुक्त बीपीएससी शिक्षकों की नहीं चलेगी ये चालाकी। बीपीएससी ने नवनियुक्त शिक्षकों को लेकर एक निर्देश जारी किया है। दरअसल खबर आई थी कि कई चालाक नवनियुक्त शिक्षक ऐसे हैं जो पहले चरण में भी परीक्षा पास करके बहाल हुए थे, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में नौकरी मिलने की वजह से उन्होंने दूसरे चरण की परीक्षा दी और इस परीक्षा को भी वे पास कर गए। दूसरे चरण की परीक्षा उन्होंने इसलिए दी ताकि उनके जिला, प्रखंड या स्कूल के क्षेत्र बदल, बदल सके। लेकिन ऐसे नवनियुक्त शिक्षकों को बता दें कि आपका रिजल्ट अपग्रेड क्लास में ना होकर समान क्लास में हो चुका है। यदि फिर भी आप स्कूल या जिला चेंज करना चाहते हैं तो आप ऐसा नहीं कर सकेंगे। शिक्षा विभाग ऐसे शिक्षकों को पदस्थापना के लिए एनओसी नहीं देगा। साथ ही शिक्षा विभाग ऐसे शिक्षकों को चिन्हित करने में भी लगा हुआ है, जिससे पदस्थापना के दौरान ऐसे शिक्षकों की सूची बनाकर शिक्षा विभाग तक पहुंचाई जा सके। यानी अब इससे साफ हो चुका है कि जो शिक्षक ऐसा करके अपने स्कूल या जिला को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं वैसा नहीं कर पाएंगे और वे अपने स्कूल में ही बने रहेंगे। Maner में दो CTET परीक्षा सेंटर पर पकड़े गए Munna Bhai. बीते ही दिनों पटना से थोड़ी ही दूरी पर स्थित Maner में CTET परीक्षा सेंटरों पर दो Munna Bhai पकड़े गए हैं। दरअसल ये Maner के मौलानीपुर स्थित सनशाइन रेसिडेंशियल पब्लिक स्कूल और सराय विद्या निकेतन स्थित परीक्षा सेंटर पर पकड़े गए हैं। ये Munna Bhai दूसरे छात्र और छात्रा की जगह पर परीक्षा देने पहुंचे थे। इस दौरान वे पकड़े गए और पुलिस ने इनकी गिरफ्तारी कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। मामले को लेकर Maner थानाध्यक्ष संजय शंकर द्वारा बताया गया है कि Maner स्थित दो परीक्षा सेंटरों पर CTET की परीक्षा चल रही थी। दोनों सेंटरों पर अलग अलग युवक और युवती दूसरे छात्र और छात्रा के बदले परीक्षा दे रहे थे, जिसमें सेंटर पर एडमिट कार्ड के फोटो और उनके पास मौजूद कागजात अलग अलग दिख रहे थे। फिर मामला सामने आते ही स्कूल के प्रिंसिपल ने पुलिस को सूचना दी और जब इन परीक्षार्थियों से पूछताछ हुई तो पता चला कि ये फर्जी परीक्षार्थी हैं। Magadh University के छात्रों के लिए जरूरी खबर। जो छात्र Magadh University से उनके लिए जरूरी खबर है। दरअसल विश्वविद्यालय द्वारा लिए जाने वाले कई परीक्षाओं के तिथि में बदलाव किया गया है। इस बात की जानकारी परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर आनंद कुमार सिंह द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया है कि इससे पूर्व सत्र 2021-24 बीए बीकॉम बीएससी पार्ट दो ऑनर्स की परीक्षा 22 जनवरी से शुरू होने वाली थी, लेकिन किसी वजह से इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। अब यह परीक्षा उनतीस जनवरी से शुरू होगी। इसके अलावा एमबीए फोर्थ सेमेस्टर सत्र 2020-22 और 2021-23 की परीक्षा का प्रोग्राम भी जारी किया गया है। इसके अलावा एमसीए फोर्थ सेमेस्टर सत्र 2020-22 और 2021-23 के साथ ही MSc IT fourth semester, computer science fourth semester, इसके अलावा एमसीए फोर्थ सेमेस्टर सत्र 2020-22 और 2021-23 के साथ ही MCA IT fourth semester, computer science fourth semester, MCA fifth semester की परीक्षा का प्रोग्राम भी जारी किया जा चुका है, जिसके मुताबिक परीक्षा 30 जनवरी से शुरू होकर 3 फरवरी तक समाप्त होगी।
Patna DM ने तेईस जनवरी तक स्कूल बंद करने के दिए आदेश। बिहार में ठंड का कहर जारी है, इसे देखते हुए पटना से जिला प्रशासन ने सभी सरकारी और निजी स्कूलों को तेईस जनवरी तक बंद करने के आदेश दिए हैं। यह आदेश Patna DM चंद्रशेखर सिंह द्वारा दिया गया है। उनके आदेश के अनुसार आठवीं तक के सभी स्कूल ठंड के कारण बंद रखे जाएंगे। साथ ही डीएम द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि मिशन दक्ष और बोर्ड परीक्षा के लिए पर्याप्त सावधानी के साथ विशेष कक्षाओं का संचालन किया जा सकेगा। ठंड के कारण डीएम ने पहले 16 जनवरी तक आठवीं तक के स्कूलों को बंद करने के आदेश दिए थे। इसे देखते हुए निजी स्कूलों ने ऑनलाइन क्लास शुरू कर दिए थे। डीएम ने जिला शिक्षा पदाधिकारी, सभी एसडीएम और बीडीओ को निर्देश दिया है कि ठंड में नर्सरी से आठवीं तक की कक्षाएं संचालित नहीं हो, इसकी अपने स्तर से निगरानी करें। Vikas Vaibhav ने अपने इस अभियान के तहत विद्यार्थियों को दिए Gurumantra. बिहार में बाहुबली कहे जाने वाले अनंत सिंह को गिरफ्तार कर चर्चा में आने वाले Vikas Vaibhav let's inspire Bihar अभियान के तहत जब भोजपुर पहुंचे तो अपने एक संबोधन के दौरान उन्होंने कहा कि एक सामाजिक प्रयास है, पिछले तीन साल से यह मैं कर रहा हूं। बिहार के सभी जिलों में अस्सी हजार लोग इस अभियान से जुड़े हैं। वहीं उन्होंने युवाओं से भी बातचीत की। बातचीत करते हुए उन्होंने यूपीएससी जैसी परीक्षा को लेकर Gurumantra दिया और अपने विद्यार्थी जीवन के बारे में बताया। साथ ही शंकराचार्य और स्वामी विवेकानंद को अपनी प्रेरणा बताई है और उन्होंने कहा है कि इतिहास से प्रेरणा ग्रहण करना वर्तमान के लिए योगदान करे ताकि भविष्य अच्छा हो। बिहार की बेटी पत्रकारिता और लेखन क्षेत्र में सराहनीय योगदान के लिए हुई सम्मानित। बिहार की बेटी डॉक्टर दर्शनी प्रिय को काका कालेलकर राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। यह सम्मान उन्हें पत्रकारिता और लेखन में सराहनीय योगदान के लिए गांधी हिंदुस्तान साहित्य सभा नई दिल्ली में दिया गया। इस सन्निधि संगोष्ठी आयोजन काका कालेलकर और विष्णु प्रभाकर की स्मृति में थी, जहां दर्शनी सम्मानित की गई हैं। बता दें कि महिला और सामाजिक जीवन में कई मुद्दों पर डॉक्टर दर्शनी प्रिय लेखन में जुड़ी हुई हैं। इन्होंने गैर सरकारी संस्थाओं के साथ मिलकर महिला अधिकारों और मानव समता के लिए कई बड़े काम किए हैं। ये पत्रकारिता के क्षेत्र में राष्ट्रीय स्तर के दैनिक पत्र पत्रिकाओं से जुड़ी है, जहां वे लेखन कार्य कर रही। जदयू के इस नेता ने अपने पद से दिया इस्तीफा। जदयू के प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर सुनील कुमार सिंह ने अपने पद और पार्टी की प्राथमिकता से इस्तीफा देकर जदयू को बड़ा झटका दिया है। सुनील कुमार सिंह पटना के मशहूर आंखों के डॉक्टर भी हैं। इन्होंने अपने इस्तीफे की जानकारी सोशल मीडिया के जरिए दी। उन्होंने लिखा कि आज के पावन दिन प्रभु श्री राम जी के आदर्शों का अनुसरण करते हुए प्रभु श्री राम जी के आदेश से मैं अपनी जदयू की प्राथमिकता, सदस्यता और प्रवक्ता पद से त्याग पत्र को सार्वजनिक करता हूं। आगे कर्तव्य पथ का दिशा निर्देश प्रभु श्री राम करेंगे। इस इस्तीफे में उन्होंने यह भी कहा कि उन्होंने अपने पार्टी की सदस्यता और प्रदेश प्रवक्ता के पद से यह इस्तीफा व्यक्तिगत कारणों से दी है। बता दें कि सुनील सिंह ने अपने इस इस्तीफे को पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष को भेज दिया है।
बीजेपी के Giriraj Singh ने स्वयं सहायता समूह को लेकर कही ये बात। बीते ही दिनों शक्ति वंदन अभियान कार्यशाला का आयोजन भाजपा प्रदेश मुख्यालय में किया गया था। इस दौरान केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री Giriraj Singh ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि 2014 से पहले और उसके बाद के भारत को समझने की जरूरत है। प्रधानमंत्री ने महिलाओं को सम्मान देने का काम किया है। 2014 में बिहार में स्वयं सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं की संख्या महज 17 लाख थी, लेकिन आज बिहार में स्वयं सहायता समूह से एक दशमलव पाँच शून्य करोड़ बहनें जुड़ गई हैं। आगे उन्होंने बताया कि यह बहुत कम लोग जानते होंगे कि स्वयं सहायता समूह में अगर सौ रुपये खर्च होते हैं तो सत्तर रुपये केंद्र सरकार देती है। प्रधानमंत्री ने नारी शक्ति को राष्ट्र की शक्ति समझा है, इसलिए उनकी सुविधा, समृद्धि और उत्थान के लिए कई कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं। नीतीश कैबिनेट में फेरबदल पर राजद के नेता ने दी सफाई। अभी हाल में ही नीतीश मंत्रिमंडल में तीन मंत्रियों के विभाग में फेरबदल देखने को मिले हैं। इस बदलाव को लेकर विपक्षी दल ने यह तंज कस रहे हैं कि मंत्रिमंडल में यह बदलाव सत्ता को बचाने के लिए किए गए हैं। वहीं अब इस मामले पर राजद के नेता का बयान सामने आया है। दरअसल राजद के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव और एजाज अहमद द्वारा कहा गया है कि नीतीश तेजस्वी की जोड़ी ने बिहार को विकसित बनाने का जो संकल्प लिया है, यह बदलाव उसी के मद्देनजर किया गया है। वैसे भी यह मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है। सरकार ने यह निर्णय बिहार और यहाँ की जनता की बेहतरी के लिए लिया है। आगे उन्होंने कहा कि भाजपा अफवाह फैलाकर अपना स्वार्थ सिद्ध करना चाहती है, लेकिन वह अपने मकसद में कामयाब नहीं होगी। नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की सरकार एक संकल्प लेकर चल रही है। वहीं भाजपा पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि भाजपा जैसी खुराफाती ताकतें उसे संकल्प को खंडित करने के जितने भी प्रयास कर लें, नहीं कर पाएंगे। मंत्रिमंडल में फेरबदल का निर्णय सामूहिक निर्णय है। Karpuri Jayanti पर जदयू ने जारी किया यह पोस्टर। जदयू Karpuri Jayanti समारोह का आयोजन बड़े ही धूमधाम से कर रही है। Karpuri Jayanti के अवसर पर बिहार की राजनीति भी गर्माती जा रही। दरअसल इस समारोह को लेकर जदयू पार्टी द्वारा पोस्टर जारी किए गए हैं। इस पोस्टर में केवल दो लोग ही दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ जहां नीतीश कुमार है तो वहीं दूसरी तरफ कर्पूरी ठाकुर है। इसमें एक स्लोगन भी लिखा गया है जो राजनीतिक गलियारे में चर्चा का विषय बनता जा रहा। दरअसल नीतीश और कर्पूरी ठाकुर के तस्वीर के नीचे लिखा गया है, मेरा नेता मेरा अभियान। बता दें कि Karpuri Jayanti के जन्म शताब्दी पर लगभग सभी छोटे बड़े दल इस जयंती को यादगार बनाने में लगे हैं ताकि अति पिछड़ा वोट बैंक को अपनी तरफ कर सके। इस दिन से हो सकता है आईपीएल 2024 का आगाज। यदि आप भी क्रिकेट मैच में आईपीएल के फैन हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल आईपीएल के सत्रहवें सीजन की तारीखों का ऐलान किया जा चुका है। क्रिक बज के रिपोर्ट के अनुसार इंडियन प्रीमियर लीग के सत्रहवें सीजन का आगाज 22 मार्च से किया जा सकता है। वहीं 26 मई को टूर्नामेंट का यह फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार महिला प्रीमियर लीग के खत्म होने के पाँच दिन बाद ही आईपीएल 2024 की शुरुआत होगी। उम्मीद है कि लोकसभा चुनाव की तारीखों के बाद आईपीएल के शेड्यूल जारी कर दिए जाएं। वहीं आईपीएल 2024 के सभी मैच भारत में ही खेले जाने को लेकर बीसीसीआई द्वारा भरोसा जताया गया है।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल और डीजल के रेट जारी कर दिए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव एक दो रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव आठ छः रुपये है। वहीं मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य दो रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव सात चार रुपये है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव शून्य तीन रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव सात छः रुपये है। Gaya में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव छः नौ रुपये है। दरभंगा में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य दो रुपये है तो वहीं डीजल चौरानवे दशमलव सात पाँच रुपये है। किशनगंज में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव सात तीन रुपये है तो वहीं डीजल की कीमत छियानवे दशमलव तीन चार रुपये है। मधुबनी में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छः सात रुपये है और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन पाँच रुपये है। भोजपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव आठ नौ रुपये है तो वहीं डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छः पाँच रुपये है। समस्तीपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव तीन चार रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव एक शून्य रुपये है। सिवान में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव चार छः रुपये है तो वहीं डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव एक आठ रुपये है। पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ सात रुपये है और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव पाँच चार रुपये है। वैशाली में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव छः आठ रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव चार पाँच रुपये है। औरंगाबाद में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव शून्य तीन रुपये है और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव सात एक रुपये है। बांका की बात करें तो यहाँ पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव पाँच एक रुपये है तो वहीं डीजल पंचानवे दशमलव दो शून्य रुपये मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है पुष्पक कुमार, नुन्नू, गोलू कुमार, रवि कुमार, राम, सावित्रानी यादव, गोनर शर्मा, बाबूलाल मरांडी, नवल किशोर झा, रंजीत मिश्रा, नौसाद रजा, अनवर करीम खान, रंजन पटेल, एमडी साकिर हुसैन, वेद प्रकाश सिंह, रविशंकर, लक्ष्मी मेहता, बबीता देवी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भारतीय क्रिकेट के इतिहास में अब तक के सर्वश्रेष्ठ ऑलराउंडर कौन रहे हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है पुष्पक कुमार, नुन्नू, गोलू कुमार, रवि कुमार, राम, सावित्रानी यादव, गोनर शर्मा, बाबूलाल मरांडी, नवल किशोर झा, रंजीत मिश्रा, नौसाद रजा, अनवर करीम खान, रंजन पटेल, एमडी साकिर हुसैन, वेद प्रकाश सिंह, रविशंकर, लक्ष्मी मेहता, बबीता देवी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भारतीय क्रिकेट के इतिहास में अब तक के सर्वश्रेष्ठ ऑलराउंडर कौन रहे हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।